दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे 13 फरवरी 2024 सूर्य राशि परिवर्तन प्रभाव के बारे में। 13 फरवरी को सूर्यदेव अपने शत्रु की राशि शनि की राशि, शनि की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में जाने वाले हैं। अपने पुत्र की राशि शनि की राशि में जाने वाले हैं। 13 फरवरी से लेकर के 14 मार्च तक इनका गोचर एक महीने रहेगा कुंभ राशि में। सूर्य जो कि आपकी आत्मा के कारक हैं, सूर्य जो आपके आत्मबल के कारक हैं, सूर्य जो आपके सम्मान के कारक हैं, सूर्य जो आपके पूर्वजों के कारक हैं, सूर्य जो आपकी उन्नति के कारक हैं, जो आपकी सफलता के कारक हैं, ऐसे सूर्य का जब परिवर्तन होता है तो निश्चित रूप से पूरी पृथ्वी में हर व्यक्ति के जीवन में विशेष प्रभाव डालता है। जीवन को बदलने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण परिवर्तन माना जाता है। अब जब शत्रु राशि में कोई भी ग्रह जाता है तो नेगेटिव प्रभाव देता है, ये हम सब जानते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ों में पॉजिटिव प्रभाव भी पड़ता है। तो आपको जानकारी देंगे कि सूर्य राशि परिवर्तन करके आपकी लाइफ में क्या बदलाव करने वाले हैं, ये एक महीना आपके लिए किस प्रकार का रहने वाला है 13 फरवरी से लेकर के 14 मार्च तक। आइए शुरू करते हैं, चलिए जानते हैं। सबसे पहले बता दें आपको, चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार ये गोचर फल होता है, उसी के अनुसार इस गोचर फल को देखें बस सुने। अगर आपको चंद्र राशि पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे राशिफल में, राशियों के क्रम में सबसे पहली राशि मेष राशि के बारे में। मेष राशि वालों एकादश भाव में शनि के साथ में युति बना रहे हैं सूर्यदेव, और सूर्य नारायण की आपके ऊपर विशेष कृपा होगी, क्योंकि शनि जो आपके कार्य डिले कर रहे हैं उसे ये तेज गति से पूरी तरह से विकसित करने वाले हैं और आपके कार्यों में आ रही बाधाएँ नष्ट होने वाली हैं। इस सूर्य से आपको धन लाभ और धन संचयन के अलग-अलग रास्ते भी मिलने वाले हैं। यात्रा भी हो सकती है और उससे अधिक स्थितियां ये बन रही हैं कि आपकी शिक्षा में उन्नति के योग बन रहे हैं, आपका पढ़ाई में मन लगेगा और बहुत ज़्यादा उन लोगों के लिए जो कि मेडिकल से संबंधित, मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, मेडिकल लाइन से संबंधित काम करते हैं, उनके लिए लाभकारी ये परिवर्तन रहने वाला है। सूर्य के इस गोचर से नुकसान भी है। गर्भवती महिला है तो वहाँ पर नुकसान है। ये सूर्य आपके संतान की उन्नति करेंगे, लेकिन गर्भवती महिलाओं की खास करके 3-4 महीने पुराना गर्भ हो, उनकी बहुत विशेष उनका ख्याल रखना, उनकी रक्षा करना और बहुत ही ज़्यादा उनकी केयर करना ऐसी महिलाओं की बहुत ज़रूरी हो जाती है। तो आपके लिए बहुत जानना ज़रूरी है कि आपको ये सूर्य जो है नुकसान और लाभ क्या दे सकते हैं। तो नुकसान आपने जाना तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा संभलने की ज़रूरत है, सावधान होने की ज़रूरत है, और लाभ तो है ही है।
उसके साथ साथ सूर्य आपके पंचमेश बनते हैं। पंचम भाव सम्मान का भी भाव होता है, विवेक बुद्धि का भाव होता है, तो आपकी बुद्धि विकसित होगी और सम्मान और ख्याति प्राप्त होगी। आपकी सफलता में स्थितियां सूर्य बहुत ही अच्छी बनाएगा। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम यही है कि उन लोगों की लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती हैं जो IT sector के क्षेत्र में हैं, उनके लिए इस समय बहुत ही कष्टकारी हो सकता है। ऑफिस बॉस से संबंधित भी बहुत सारी षड्यंत्र की परेशानियां आपको घेर सकती हैं। जॉब जाने का खतरा भी आपके सर पर मंडरा सकता है। तो ये केवल इंजीनियर या IT sector या IT के फील्ड के लोगों के लिए ही है ये जानकारी, मतलब जो नुकसान वाली है। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं वृषभ राशि का हाल। वृषभ राशि वालों, सूर्य के इस परिवर्तन से आपकी जॉब लग सकती है, आपके करियर में उन्नति होगी, प्रॉपर्टी के काम में लाभ मिलेगा, लेकिन राजनीति में बहुत बड़ा कलंक भी लग सकता है और राजनीति में बहुत समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है आप पर, आपको। और विशेष रूप से यहाँ पर उन लोगों को बहुत लाभ होने वाला है जो व्यापारी हैं, उद्योगपति हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी समय रहने वाला है। सूर्यदेव की कृपा आपको बहुत ही बड़ा मकान दिला सकती है, आपको कोई वाहन दिला सकती है, आपको कोई प्रॉपर्टी से लाभ दिला सकती है, प्रॉपर्टी डीलिंग के काम में लाभ मिल सकता है। यहाँ तक स्थितियाँ ज़बरदस्त बन रही हैं। और विशेष रूप से मीडिया लाइन, फिल्म इंडस्ट्री से संबंधित काम करते हैं तो वहाँ पर भी आपके लिए लाभकारी समय रहने वाला है। आपके सरकारी जॉब में आपके अधिकारी भी आपकी सलाह से चलेंगे तो उन्हें फ़ायदा होगा और आप ये देखेंगे कि आपके अधिकारी आपकी मदद कर रहे हैं और आपका प्रमोशन अब बस होने ही वाला है। इस सूर्यदेव की कृपा आप पर होगी और आपका प्रमोशन हो जाएगा, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि के लिए सूर्य नारायण नवम भाव में गोचर करेंगे, धन लाभ के, धन संचयन की स्थिति बनाएंगे, प्रमोशन के योग बनाएंगे, विदेश यात्रा, विदेश गमन के योग बनाएंगे और विशेष रूप से आपकी मेहनत का पैसा जो अटका हुआ था वो आपको मिलने वाला है। अगर कोई व्यक्ति आपका पैसा नहीं दे रहा था, कर्ज आपसे ले रखा था, तो वो पैसा दे देगा और आपकी मेहनत, आपकी सैलरी अगर रुकी हुई थी तो वो मिलेगी। अगर कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई केस चल रहा था, चाहे वो सरकार के खिलाफ ही क्यों ना हो, उसमें आपको बहुत ही अच्छी जीत की स्थिति या पॉजिटिव परिणाम देखने को मिलेंगे। यहाँ पर स्थिति उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है जो विदेश से संबंधित कार्य करते हैं या फिर जो अपनी फैमिली को लव मैरिज के लिए कन्विंस करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा खास स्थिति बन रही है। और आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा इम्प्रेस करने के लिए अपनी फैमिली से भी झगड़ जाएंगे, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वालों, सूर्य देव का यह परिवर्तन अष्टम के सूर्य कहा जाता है, कुछ हद तक अच्छे हैं, कुछ हद तक बुरे हैं, लेकिन जब शनि की राशि और वो भी अपने शत्रु राशि और शत्रु के साथ में बैठे हों तो वहाँ पर स्थिति थोड़ी सी खराब हो जाती है। यहाँ पर व्यक्ति को अकाल, भय और बहुत सारी व्याधाएँ, बहुत सारी व्याधि परेशान करती हैं। हर चीज़ में परेशानी, रुकावटों का सामना करना पड़ता है और सबसे ज़्यादा यहाँ पर अनैतिक संबंधों में झगड़े, वाद विवाद यानी कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में बदनामी के योग बन जाते हैं। तो स्थिति यहाँ तक बहुत ज़्यादा खराब दिखाई पड़ती है। तो ऐसे संबंधों में है तो बहुत बच के रहिएगा। धन लाभ भी होगा तो धन हानि भी होगी, तो यहाँ पर हानि ज़्यादा है, लाभ कम है, इसलिए बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने से बचिएगा। और शेयर मार्केट, सट्टा, लॉटरी इत्यादि या शॉर्ट टर्म से पैसा कमाना चाहते हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा रिस्क है, तो बचिएगा उन चीज़ों से। ऐसे करियर से, ऐसे व्यापार से, ऐसे रोजगार से बचिएगा जहाँ आपको रिस्क ही रिस्क दिखाई पड़ता है। वहाँ पर बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। सब कुछ दाव पे लगा दें ऐसी नौबत तो बिल्कुल मत आने देना, क्योंकि आपके पास में जो कुछ होगा और जो कुछ दाव पे लगा होगा वो आप हारने ही वाले हैं। इस चीज़ का विशेष ख्याल रखिएगा। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि वालों, सप्तमस्थ सूर्य आपको आपकी मेहनत का फल दिलाएंगे, प्रॉपर्टी से संबंधित काम में लाभ दिलाएंगे और पार्टनरशिप के व्यापार में भी स्थिति बेहतर बनाएंगे। लेकिन आप अगर कोई प्राइवेट जॉब करते हैं तो आपके खिलाफ षड्यंत्र होंगे, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे और सबसे ज़्यादा आपको अपने करियर में रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। स्थिति यहाँ पर यह है कि आप प्राइवेट जॉब में हो चाहे सरकारी जॉब में, षड्यंत्र तो आपके साथ सब होंगे, लेकिन प्राइवेट जॉब में ज़्यादा होने वाले हैं और वहाँ पर आपके ऊपर खतरा भी ज़्यादा मंडरा सकता है। मैरिड लाइफ में छोटे-मोटे मतभेदों से भी आप परेशान हो सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा आपके सम्मान को क्षति पहुंच सकती है इस सूर्य के गोचर से। तो अपना किसी प्रकार से ऐसा कृत्य मत कीजिएगा जिससे आपका सम्मान धूमिल हो। ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों, सूर्य नारायण आपके षष्ठम भाव में आने वाले हैं और षष्ठस्थ गोचर करके ये आपको बहुत सारे कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्यों में विजय प्राप्त करवा सकते हैं। ये आपको अगर वकील हैं, जज हैं या लॉ के फील्ड में किसी भी संबंधित इस लॉ, वकील, जज इत्यादि यानी कि कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्य में किसी भी क्षेत्र में है, चाहे दलाल ही क्यों ना हो, वहाँ पर धन लाभ और बेहतर करियर की स्थिति बन रही है। किसी के सहयोग से उच्च पद की प्राप्ति भी हो सकती है। अगर आप जज हैं, वकील हैं, तो वहाँ पर भी आपके उच्च पद और स्थिति बेहतर बन सकती है किसी के सहयोग से।
और बेहद खास स्थिति उन लोगों के लिए बन रही है जो हेल्थ प्रॉब्लम से बहुत परेशान हैं। उनकी हेल्थ प्रॉब्लम में बहुत सुधार आने की संभावना है। मेडिकल लाइन से संबंधित काम करते हैं और ख़ास करके आपका मेडिसिन बनाने से संबंधित या उसके रिसर्च पे काम है तो वहाँ पर आपको लाभ देखने को मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों, आपके लिए यह गोचर पंचम भाव में होगा और पंचमस्थ सूर्य गर्भवती महिलाओं के लिए नुकसानदायक लेकिन उनकी संतान के लिए उन्नतिदायक होते हैं और इस सूर्य के वजह से आपको धन लाभ और करियर में उन्नति के योग बन रहे हैं। बहुत ज़्यादा लाभ भी देखने को मिलने वाला है। अनेकानेक संभावनाएं ये भी हैं कि आपके व्यापार में और सारे धन संचयन के रास्ते खुलने वाले हैं, आपके आउटलेट बढ़ने वाले हैं, आपके बिजनेस विस्तृत होने वाले हैं। तो बहुत सारी स्थिति आपके लिए लाभकारी लाभकारी है, लेकिन लव लाइफ में छोटी मोटी प्रॉब्लम से परेशान हो सकते हैं, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों, सूर्यदेव आपके चतुर्थ भाव में गोचर करेंगे। चतुर्थ भाव में गोचर करके इनका सबसे ज़्यादा प्रभाव आपकी एक तरह से सबसे ज़्यादा प्रभाव तो आपकी प्रॉपर्टी में पड़ने वाला है। जो प्रॉपर्टी के विवाद हैं वो सुलझने वाले हैं और प्रॉपर्टी की किसी भी प्रकार की, चाहे वो सरकारी संबंधित कोई परेशानी हो, वो भी आपकी पूरी तरह से आपकी बहुत ही ज़्यादा उसमें लाभ की स्थितियाँ देखने को मिलेंगी। आप सरकार से केस जीत जाएं या फिर कोई विवाद था वो विवाद खत्म हो जाए या सरकार का सहयोग आपको मिल जाए, तो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए अच्छी स्थितियाँ बनने वाली हैं। प्रॉपर्टी में धन लाभ की स्थिति बन रही है और कोई मकान वाहन परचेस कर सकते हैं। सूर्यदेव की इस कृपा, सूर्यदेव के आपकी आपके ऊपर एक विशेष कृपा ये रहेगी, आप सबसे ज़्यादा इंजीनियरिंग लाइन में हैं तो वहाँ पर विशेष रूप से लाभकारी स्थितियाँ बनेंगी। और सूर्य नारायण आपके ऊपर ये भी कृपा करेंगे कि आपके बिजनेस की स्थिति भी बहुत ही बेहतर हो, लेकिन आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा डाउन नज़र आएगा। तो अगर इंटरव्यू इत्यादि होता है जॉब इत्यादि के लिए और ख़ास करके कोई बड़े पद के लिए, तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा और उससे आप निराश होंगे और बहुत निराशा हाथ लगेगी, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं धनु राशि की। धनु राशि वालों, तृतीय भाव में सूर्यदेव गोचर करके आपको धन लाभ कराएंगे, विजय प्राप्त कराएंगे और मेहनत का फल दिलाएंगे। विदेश यात्राएं करा सकते हैं और विदेश से संबंधित करियर में उन्नति भी दिलाएंगे। आपकी कई बड़ी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं और विशेष रूप से कोई बहुत समय से अटका हुआ कार्य आपका पूरा हो जाए, जिससे आपकी पूरी लाइफ बर्बाद हो रही थी, अगर वो कार्य इस समय पूरा नहीं होगा तो आप बर्बाद हो जाएंगे, ऐसी स्थिति अगर थी तो वो पूरा होने वाला है, ये स्थिति है। कोई हो सकता है कि आपको मैरिज प्रपोजल भी मिले इस बीच में, तो अच्छी स्थिति है। अब बात कर लेते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों, द्वितीयस्थ सूर्य आपके ऊपर विशेष रूप से धन की स्थिति बेहतर बनाएंगे और धन संचयन के रास्ते भी आपके लिए खुलेंगे। लेकिन शेयर मार्केट, सट्टा, लॉटरी इत्यादि या रिस्क भरा पैसा कहीं लगाया हुआ है तो वहाँ पे बहुत नुकसान की स्थिति बन सकती है। मेडिकल लाइन में प्रॉब्लम आ सकती है, रिसर्च के काम में बहुत ज़्यादा अवरोध उत्पन्न हो सकते हैं और साइंटिस्ट हैं तो खास करके वहाँ पर बहुत बड़ी समस्या, बहुत बड़ी चुनौती आपके सामने खड़ी हो सकती है। अधिकारियों का सहयोग भी नहीं मिलेगा। अगर कोई ऐसी जॉब में है जहां जल्दी दबाव बन जाता है या दबाव से आपका कार्य धूमिल हो जाता है या कार्य आपका अवरोधित हो जाता है तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा आपके ऑफिसर ही आपको दबाने की कोशिश करें या फिर आपके सहयोगी आपका सहयोग ना करें या राजनेताओं का आपको सपोर्ट ना मिले, बहुत सारी वजह से आपका कार्य बिगड़ सकता है, आपकी रिसर्च अधूरी रह सकती है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर जो लोग बनाते हैं या वो अफेयर खास करके टाइम पास या मनोरंजन वाले अफेयर, उनको बहुत बड़ी बदनामी का भी सामना करना पड़ सकता है। ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों, सूर्य आपकी राशि में गोचर करके आपके मान सम्मान को घटा सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा लोग आपको बहुत नीचा गिराने की या नीचा दिखाने की कोशिश कर सकते हैं। लोग आपके खिलाफ षड्यंत्र कर सकते हैं और, और आपके अपनों से आपके संबंध बहुत ही ख़राब होने वाले हैं। मैरिड लाइफ में भी कुछ प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। अगर कहीं मैरिज फिक्स हो गई थी तो वो टूट सकती है, खास करके लव मैरिज फिक्स हो गई थी तो वो टूट सकती है। फैमिली वालों की प्रॉब्लम आपको दोनों को देखने को मिल सकती है। दोनों की तरफ से कुछ ऐसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है फैमिली से रिलेटेड। अगर पार्टनरशिप का व्यापार है वहाँ पर स्थिति फिर भी ठीक रहेगी, लेकिन विदेश से संबंधित व्यापार में बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आप अगर पत्रकार हैं या फिर प्रोफेसर हैं, लेक्चरार हैं, वहाँ पर स्थिति आपके लिए फिर भी ठीक रहेगी। अगर आप जॉब के लिए इंटरव्यू देते हैं तो इंटरव्यू में सफलता नहीं मिलेगी, उससे निराशा हाथ लगेगी। तो नई जॉब के लिए प्रयासरत लोगों को बहुत ज़्यादा सपोर्ट नहीं करने वाले हैं सूर्य, तो ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों विदेश जाने का सोच रहे थे तो विदेश से संबंधित कार्य रुक जाएं, अटक जाएं, परेशानी आने लगे। अधिक मात्रा में ये स्थिति है कि जो लोग IT sector में काम करते हैं उनको बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़े और शत्रु विवाद और कोर्ट कचहरी के कार्यों में बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। लव लाइफ में थर्ड पार्टी प्रॉब्लम या फैमिली प्रॉब्लम, फैमिली ही थर्ड पार्टी बन जाए ऐसी प्रॉब्लम बन सकती है। और आपकी कोई बड़ी इच्छा थी जो इस बीच में पूरी होने ही वाली थी, वो सपना जो आपका पूरा होने वाला था, बहुत बड़ा सपना भी आपका टूट सकता है। इसमें खास करके अपने लोगों का ही हाथ होगा जहां आपके खिलाफ षड्यंत्र हो रहे होंगे और वो आपके सपने चूर-चूर कर देंगे। सूर्यदेव के इस गोचर से आपकी हेल्थ में भी विशेष प्रभाव पड़ेगा और हेल्थ में खास करके कई गंभीर रोगों में आपको परेशानियां हो सकती हैं। यह था सूर्य गोचर प्रभाव, सूर्य राशि परिवर्तन प्रभाव। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और उपाय में क्या कर सकते हैं, उपाय सबसे सिंपल और सरल उपाय यही है कि आप रोजाना तांबे के पात्र में सादा जल भर के थोड़े से चावल डाल करके और थोड़ा सा केसर डाल करके या कुमकुम डाल करके आप सूर्यदेव को रोजाना सुबह छः से सात बजे के मध्य में स्नान करने के पश्चात पूर्व दिशा की ओर मुख करके सूर्य को अर्घ देना प्रदान करिए। तीन बार जलार्घ दीजिए, आपको इससे बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलेगा और हर प्रकार से आपकी स्थिति बेहतर होती हुई चली जाएगी। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।